दिल्ली हाट पीतंपुरा में कुरोना की चुनोतियों के चलते लगबग साथ महीने के बाद पुनाह देश के वंतिस से अधिक राज्यों यूटी के दस्तकारों शिल्पकारों के शांदार सुदेशी उत्पादनों से भरपूर हुनरहाट का 11-22 नवंबर तक वोकल फॉर लो इस मौके पर शिनकवी और श्री रिजी जुजी ने उनरहाट में देश के कौने कौने से आए दस्तकारों शिल्पकारों की कारीगरी का मौएना किया और उनकी होसला अवजाई भी की इस मौके पर शीनकवी और श्री रिजी जुजी ने हुनरहाट में एवं वर्च्वल प्लेटफॉर्म http.hunterheart.org का भी लॉंच किया जिस पर हुनरहाट में बिकने वाले हस्तनिरमित सामान उपलब्ध हैं इस मौके पर शीनकवी ने वहां मौजूद लोगों को संबोधित भी किया और जैसा कि अभी करंजी ने कहा कि रुकल शार्ट का नाम आते ही हमें रुकल शार्ट का एहसास होता है और फूरी दुनिया को उसकी गुरूबल पहचान का एहसास होता है आखने उनरहाट पे इसी साल की फर्वरी में हुआ था और हमें इस बात का कि पुशी है कि प्रामत्री जी का जो हमारे इंडिया गेट पे उनरहाट हुआ था उसमें अचानक उन्होंने भर्मण का काक्तम तेखिया था और मुझे भी नहीं पता था गिनन जी को भी नहीं पता था जानकारी आई कि प्रणा मंत्री जी उनरहाट में पहुंच गए मुझे पता लगा था कि मुझे लगा था कि प्रणा मंत्री जी बिना जानकारी के बिना सुन का गए और उनरहाट में पहुंच गए कि हम लोग की सब वहां पहुंचे हमारे लास साब वहां हो जिन थे और भी ज्वाधिकारी थी उसम लोग पहुंचे दौण करके और लगबग एक गिरो धंटा तक वो रहे और उसमों विहार को उन्होंने लिटी टोखागा था बहुत चर्चा हुई थी उसमों लोग कहने अस लगातार इस कोविट के दौरान की लगातार काम करते रहें लेकिन यह बात सही है कि उनको आर्थिक्री करने भी आई परिशानिया भी आई हमने अदी सूचा रहा है कि इंग्रीज में हम उनरहार्ट को पहले शुरू करने पे लेकिन कबाब जो कोविट प्रोटोपोल है उ विर्चूल उनरहार्ट की यह जो एई उनरहार्ट का भी प्लेट फार्प पूपलप पिया गया है अभी किरण जीन और मैंने उसको शुरू किया है जिसमें कि देश और दुनिया के लोग हमारे दस्कारों शिर्पकारों कारीगरों कि यह शानदार और जानदार विरासत है उस शानदार जानदार जानदार और मिरासत को का जो है कि हुसदायगर सकेंगे, खरीदारी कर सकेंगे, इसको ले सकेंगे, खरीच सकेंगे और एक बहुत बड़ा प्लेट वानुट होगा अभी बनार मंत्री जी ने वह फिलोनों की बात दी अभी आपने देखा कितने नायाब फिलोने हमारे देश में बनते हैं माटी, मेटल और मचिया मट्टी के भी सामान मिलेंगे मेटल के भी आपको सामान मिलेंगे मचिया मतलब यह जूट के सामान है लपनी के सामान है यह सारी चीज़े हैं तो इस माटी मेटल और मटिया की सुगन से भरपूर ये हुनरहाट होगा और ये 22 तक हुनरहाट चलेगा इसके बाद फिर लखनौ है, पुमई है, इंदौर है, अहंदाबार है, नासिक है, ये तमाम और जोगों पर आन अस्थानों पर भी जो है, वो हुनरहाट के आयोजन के है कार दो दो है